आप चाहते हो कि जब मार्केट बंद हो तो आप profit में हो, तो सिंपल कुछ स्टेप्स को पूरा कीजिए। इंडिकेटर्स में जाइए, DMI directional movement index, okay, इसे चूज़ कीजिए। आप दोबारा इंडिकेटर्स में जाइए, सरकास्टिक RSI को चुन लीजिए। DMI में देखिए एक ब्लू कलर लाइन और एक पर्पल और एक हल्का रेड कलर की लाइन है। जो ब्लू कलर लाइन है ये बायर्स और ये सेलर्स और ये वॉलेटिलिटी दिखाएगा। और DMI में 20 लेवल्स पे एक लाइन खींच लीजिए। जब भी ब्लू कलर लाइन 20 लेवल से ऊपर हो और RSI 0 से 100 की तरफ जाए तो आप बाई कीजिए। जब भी वह 20 को क्रॉस करे वहाँ पे आप बाई कीजिए। जैसे कि इस पॉइंट पे इसने यहाँ पे एंट्री के लिए बोला है, 20 लेवल से ऊपर गई और यह यहाँ पे ब्लू कलर लाइन 20 लेवल से ऊपर है और ये RSI 20 लेवल से ऊपर जाने के बाद में आप बाई कीजिए। सेकंड यहाँ पे देखिए आप breakout भी हुआ है तो, और ये 20 से ऊपर है और यहाँ पे भी 20 से ऊपर के लाइन है, तो इसके साथ चलिए। जब इसके साथ चलने के बाद में आप देखिए यह 80 लेवल से ऊपर है, कंटिन्यूसली 80 से ऊपर है। आप एग्जिट करिए जब यह 80 से नीचे आ जाए और ब्लू कलर लाइन या फिर ब्लू कलर लाइन 20 लेवल से नीचे उतर आए तो आप एग्जिट कर सकते हैं। जब तक यह 80 से ऊपर और ब्लू कलर 20 से ऊपर है आप ट्रेड में लॉन्ग ट्रेड ले सकते हो। देखिए आप option trading में आप लॉन्ग ट्रेड नहीं कर सकते हो, पर इस स्ट्रेटजी से आप लॉन्ग ट्रेड कर सकते हो, तो ये एकदम बिंदास है। अब सेकंड, मैंने कोई भी एडिटिंग नहीं की, बस मैं डे टू डे दिखाता जा रहा हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए ब्लू कलर लाइन ऊपर है, वॉलेटिलिटी हाई है और ये यहाँ पे यह जा रहा है 50 लेवल से ऊपर की तरफ जा रहा है। तो देन देखिए यहाँ पे या फिर यहाँ पे इसने ये बाई के बाई का ऑर्डर दिया है। अब अगर आप इस लेवल पे नहीं तो आप इस लेवल पे एंट्री ले सकते हो। सेकंड ब्लू कलर लाइन यह ऊपर है, यहाँ से ये नीचे की तरफ आने लगी, इसने कट, यह 80 लेवल से नीचे आ गई, but still blue colour line ऊपर ही थी। ओके, आप एग्जिट कीजिए क्योंकि RSI अब आपके फेवर में नहीं है। आ, आप ट्रेड में बने रह सकते हो तब तक जब तक RSI आपके फेवर में है। अगर RSI आपके फेवर में नहीं है तो एग्जिट कीजिए, और ये एग्जिट पॉइंट था। देन आप सेकंड एंट्री लीजिए इस पॉइंट पे, बट यह 20 लेवल से ऊपर गई और आप एंट्री ले सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लू कलर लाइन स्टिल ऊपर थी और यह आपके फेवर में जा रही थी, क्योंकि यह ट्वेंटी यह जीरो के लेवल पहले ही बना चुकी थी RSI, और RSI हमेशा जीरो से हंड्रेड, हंड्रेड से जीरो लेवल बनाती है, और ये ट्वेंटी से ऊपर भी थी, यह ट्वेंटी से ऊपर थी, ब्लू कलर ट्वेंटी लेवल से भी ऊपर है, तो देन आप बाय कीजिए दोबारा से। ये देखिए आपका profit ये है, आपका profit आप ट्रेड में लंबा बने रह सकते हो। देखिए आप देखिए ये 100 लेवल पे पहुंचा और 100 लेवल पे देन देन आप देखिए, देखो मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। और आप देखिए एक ये पॉइंट देखिए जहाँ पे बायर्स ने वॉलेटिलिटी को क्रॉस करके नीचे की तरफ आ रहे हैं, ओके। और आप यहाँ पे हर बार, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इस बार, हर बार जब जब भी बायर्स वॉलेटिलिटी को क्रॉस करके नीचे आएँ आप एग्जिट कीजिए, हर बार ऐसा ही करना है। मैं अलग-अलग स्ट्रेटेजी के साथ एक्सपेरिमेंट्स करता हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना एंड कमेंट करना और वीडियोज़ के लिए।